Hi guys, welcome to the lecturer group. मेरा नाम है Abdul Wadood और आज हमारा टॉपिक है sliding filament theory. आज मैं ना सिर्फ आपको इसके नोट्स बना के प्रोवाइड कर रहा हूँ बल्कि आपको अच्छे से समझाऊंगा भी, और आप इस तरह से अगर पेपर में अटैम्प्ट करेंगे तो ज़्यादा अट्रैक्टिव लगेगा चेक करने वाले को। तो sliding filament theory जो कि मसल कंट्रैक्शन को जो है वो एक्सप्लेन करती है, ये 1950 में जो है वो प्रपोज की गई थी ग्रुप ऑफ साइंटिस्ट की तरफ से। ठीक है, इनके मुताबिक क्या होता था कि थिक और थिन फिलामेंट्स जो उनके मौजूद होती हैं मायोफाइब्रिल्स में यानी कि सार्कोमेयर्स में, वो एक दूसरे के ऊपर स्लाइड करके एक दूसरे के करीब आ जाती हैं कॉन्ट्रैक्शन के दौरान, और रिलैक्सेशन के दरमियान वो एक दूसरे से दूर चली जाती हैं। जब ये जो है वो स्लाइड करती हैं एक दूसरे के ऊपर तो क्या-क्या चेंजेस आते हैं वो आज हम देखते हैं। ठीक है, यहाँ पे हमें सबसे पहले पता है कि एक Sarcomere है ये वाला, ठीक है, इसके अंदर दो चीज़ें हैं। एक ये आप देख सकते हैं लाइट बैंड जिसे कि आई बैंड भी कहते हैं, ठीक है, और ये डार्क रीजन जो है इसे ए बैंड कहते हैं। ठीक, तो इस आई, आई बैंड के अंदर एक ये जो दरमियान में लाइन है उसको हम जेड लाइन कहते हैं, जी लाइन, ठीक, और ये जो ए बैंड यानी डार्क बैंड के दरमियान में लाइन है इसको एम लाइन कहते हैं। लेकिन ये आप देख सकते हैं कि ये जो डार्क बैंड है इसके दरमियान में ये थोड़ा सा वाइटिश सा रीजन है, तो ये जो वाइटिश सा रीजन है इसको एच जोन कहते हैं। अब हम पहला चेंज देखते हैं कि जो स्लाइड जब करती हैं thick filament over thin filament तो कौन सा चेंज आता है। पहला चेंज जैसा कि आप देख सकते हैं कि पहली जो यानी कि हेडिंग होगी वो है कि जेड लाइन ब्रॉट क्लोजर, और उसमें क्या क्या होता है ये आप देख सकते हैं। जेड लाइन है और दूसरी जेड लाइन ये है। ये जब कॉन्ट्रैक्शन होती है मसल्स की तो ये एक दूसरे के करीब आ जाती हैं। ठीक है, ये है मायोसिन फिलामेंट जो कि थिक फिलामेंट है और ये जो हैं ये थिन फिलामेंट हैं। ये देखें एक दूसरे के ऊपर स्लाइड होके एक दूसरे के करीब आ गई हैं। किस वजह से कि जेड लाइंस जो हैं वो एक दूसरे के करीब आ गई हैं। ठीक है, दूसरा पॉइंट अब देखते हैं एच जोन डिसअपेयर। पहले तो हमें पता होना चाहिए कि एच जोन है क्या। ठीक है, ये जो डार्क बैंड है ये इस वजह से है कि ये देखें आप यहाँ पे थिक और थिन फिलामेंट आपस में ओवरलैप कर रही हैं और ओवरलैप होने की वजह से यहाँ से लाइट पास होने की कोई भी जगह नहीं है। इस वजह से ये जो रीजन है ये डार्क रीजन बन जाता है, ये वाला भी रीजन। लेकिन ये दरमियान में जो वाइटिश रीजन है ये आप देख सकते हैं कि इस साइड पे भी, यहाँ पे भी खाली जगह है, यहाँ पे भी खाली जगह है, यहाँ पे भी और यहाँ पे भी, यहाँ से लाइट पास कर जाती है, जिसकी वजह से ये लाइट रीजन बन जाता है, जिसे हम एच जोन कहते हैं, ठीक है। तो एच जोन जो है वो डिसअपेयर कैसे हो जाता है? जब कॉन्ट्रैक्शन होती हैं, यानी कि थिक फिलामेंट थिन फिलामेंट के साथ ज़्यादा ओवरलैप करती हैं, ऊपर स्लाइड करने की वजह से एक दूसरे के करीब आ जाती हैं। यहाँ पे देखें, यहाँ पे लाइट पास करने का कोई भी जगह नहीं बची, जिसकी वजह से एच जोन जो है वो डिसअपेयर हो जाएगा। और थर्ड पॉइंट क्या है, आई बैंड जो है वो शॉर्ट हो जाता है। आई बैंड क्या है, अब पहले हम आई बैंड देखते हैं। ये आई बैंड है जो कि लाइट रीजन है। लाइट रीजन से मुराद है कि यहाँ से लाइट पास कर सकती है क्योंकि only thin filaments are present. अब यहाँ पे देखें, यहाँ से भी लाइट पास कर सकती है, यहाँ से भी, यहाँ से भी, यहाँ से भी, इसी तरह और यहाँ से भी। लेकिन जब कॉन्ट्रैक्शन होती है तो ये वाली जो थिन फिलामेंट है ये मूव करके यहाँ तक पहुँच जाती हैं, ये देखें, ठीक है। तो यहाँ पे जस्ट ये वाला रीजन है जहाँ से लाइट पास कर सकती है, तो इस वजह से आई बैंड जो कि यहाँ पे अच्छा भला है उसका, यहाँ से लेके यहाँ तक एक्सपेंड, एक्सपेंड है, यहाँ पे बिल्कुल छोटा हो जाता है। तो इसलिए थर्ड जो चेंज आता है वो क्या है कि आई बैंड जो है वो शॉर्ट हो जाता है। अब हम चलते हैं कि हाउ ब्रिज आर कंट्रोल्ड, ये भी उसी का ही हिस्सा है Sliding filament theory का। तो गाइस बुक्स में भी ये दिया होता है हाउ ब्रिज आर कंट्रोल्ड, इस हेडिंग के साथ ये वाला जो है वो टॉपिक दिया हुआ है। मैंने आपके लिए ये नोट्स बनाए हैं और आपने इन्हीं नोट्स को फॉलो करना है। इसके मैंने फोर स्टेप बताए हैं, आप भी उन स्टेप्स को फॉलो करेंगे तो इजीली आप इसको समझ सकेंगे। पहला स्टेप क्या है, active site on actin is exposed as calcium bind troponin. सबसे पहले जब हमने मसल को कॉन्ट्रैक्ट करना होता है तो कैल्शियम आयन रिलीज होते हैं Sarcomere में, ठीक है। वो कैल्शियम आयन जो है आपको पहला lecture इससे देखना पड़ेगा जिसमें मैंने स्ट्रक्चर बताया है मायोफाइब्रिल का, जिसमें एक्टिन और मायोसिन फिलामेंट की भी स्ट्रक्चर बताया हुआ है, ठीक है। एक्टिन जो फिलामेंट है उसके ऊपर ट्रोपोनिन लगा होता है एक नंबर, और ट्रोपोमायोसिन भी लगी होती है जो कि उसकी एक्टिव साइड के ऊपर जो है उसको जो है ब्लॉक की होती है ट्रोपोमायोसिन। तो क्या होता है, कैल्शियम आयन आता है जब हमने कॉन्ट्रैक्ट करना होता है तो ट्रोपोनिन के साथ जाके वो चिपक जाता है, मतलब अटैच हो जाता है। और ट्रोपोनिन जो है वो क्या करवाता है, ट्रोपोमायोसिन को वहाँ से फिर मूव करवा देता है एक्टिव साइट से, जहाँ पे जाके एक्टिन के साथ मायोसिन का हेड ने जुड़ना होता है उसको कहते हैं एक्टिव साइट, और वहाँ से ट्रोपोमायोसिन को जो मूव करवा देता है क्या, ट्रोपोनिन।
जब वहाँ एक्टिव साइट खाली हो जाती है तो क्या होता है, मायोसिन का हेड जाके वहाँ उसके साथ जाके जुड़ जाता है, मतलब वहाँ क्या बन जाता है, cross bridge. ठीक है, जब एक्टिन के साथ मायोसिन का हेड जाके जुड़ जाए तो उसको हम क्या कहते हैं, cross bridge. ये हमारा दूसरा पॉइंट है कि the myosin head form a cross bridge with actin. अब हम चलते हैं नेक्स्ट की तरफ जो कि थर्ड पॉइंट है, वो ये है कि जब पावर स्ट्रोक मतलब के कॉन्ट्रैक्शन होनी होती है तो क्या होता है। ठीक है, मायोसिन का जो हेड है जो कि cross bridge बना हुआ था वो बेंड होना शुरू हो जाता है, बेंड होना शुरू हो जाता है और उसके साथ आप देख रहे होंगे कि एडीपी लगा होता है और फास्फेट वो रिलीज़ हो जाता है। जब बेंडिंग शुरू होती है तो वो रिलीज़ हो जाता है। ये बेंडिंग क्यों हो रही है? बेंडिंग इसलिए हो रही है ताकि जो एक्टिन है वो मायोसिन के साथ स्लाइड कर सके। ठीक है, ये एक दूसरे पे स्लाइड करके एक दूसरे के करीब आ जाएंगे, ज़्यादा ओवरलैप होंगे तो ही जो है कंट्रैक्शन होगी। जैसा कि हमने यहाँ पे देखा कि ये देखें एक्टिन और मायोसिन जो हैं एक दूसरे से दूर हैं, लेकिन बाद में जब कंट्रैक्शन होनी है तो स्लाइड ओवर होके एक दूसरे के ज़्यादा जो हैं वो एक दूसरे के ओवरलैप हो रही हैं। ठीक है, तो ये ये यहाँ से यहाँ तक कैसे स्लाइड ओवर किए या ये यहाँ से यहाँ तक कैसे स्लाइड ओवर करके आया एक दूसरे के करीब, ये Cross bridges की फॉर्मेशन की वजह से आए हैं। ठीक है, अब हम देखते हैं कि Cross bridges की फॉर्मेशन में जो थर्ड पॉइंट था कि एक्टिव स्ट्रोक में क्या होता है कि cross bridge में जो मायोसिन का हेड है वो कॉन्ट्रैक्ट होना शुरू हो जाता है और उसकी वजह से एडीपी जो है और फास्फेट ग्रुप रिलीज़ हो जाता है। फोर्थ पॉइंट क्या है कि फिर क्या होता है, रिलैक्स कैसे होता है कि एक एटीपी का मॉलिक्यूल आता है वो उस किस में कन्वर्ट हो जाता है, एडीपी और फास्फेट। अगेन वो एक एडीपी और फास्फेट में कन्वर्ट हो जाता है और उसकी एनर्जी स्टोर हो जाती है पोटेंशियल एनर्जी के तौर पे किसमें, मायोसिन के हेड में, ताकि वो नेक्स्ट वाला जो है वो जो एक्टिव साइट पे दोबारा अटैच होके नेक्स्ट वाली कॉन्ट्रैक्शन को दोबारा परफॉर्म कर सके। ठीक है, तो फोर्थ पॉइंट क्या आपने लिखना है कि a new molecule of ATP attach to the myosin head causing the cross bridge to detach. ठीक है, तो फिर वो दोबारा से डी अटैच होकर रिलैक्स हो जाएगा। यही साइकिल जो है वो बार बार होता है जब हम क्या करते हैं, मसल को कॉन्ट्रैक्ट करते हैं। मतलब ये नैनो सेकेंड में ये काम हो रहा होता है और इतना लंबा काम हो रहा होता है और हमें फील भी नहीं होता। तो ये आप इन नोट्स को जो है वो स्क्रीनशॉट ले लें या आप कॉपी पर भी बना सकते हैं। बिल्कुल छोटे से मैंने नोट्स बनाए हैं, बाकी आपने इनको एक्सप्लेन करना है ख़ुद। I think आपको वीडियो पसंद आई होगी और lecture भी समझ आ गया होगा। तो काइंडली वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा।